So Hello Everyone, यह है Can Financial Services के Quarter 3 के Result तो आगे यहाँ पर Analyze करेंगे कि इस Share के Results यहाँ पर कैसे रहे हैं तो देखते हैं यहाँ पर इस Share के Total Income को तो Yearly Basis में यहाँ पर जो Income है वो 43.84 लाग थी जो Quarterly Basis में 14.87 लाग यहाँ पर हो गई है Quarterly Basis में यहाँ पर जो Share की Income है वो यहाँ पर Decrease हुई है इस Share के Total Expenses को देखे तो वो Yearly Basis में 30.96 लाग था जो Quarterly Basis में 8.94 लाग यहाँ पर हो गया है Income के साथ यहाँ पर जो है Share के Expense वे Decrease हुए है अब इस Share के यहाँ पर जो है Total Comprehensive Income को देख लेते हैं तो Yearly Basis में 19.52 लाग था जो Quarterly Basis में 4.48 लाग यहाँ पर हो गया है Quarterly Basis में यहाँ पर जो Share के Profit है वो यहाँ पर Decrease हुए है Share के Earning पर Share को देखे तो Yearly Basis में 67 पैसे था जो Quarterly Basis में 15 पैसे के राउंड यहाँ पर हो गया है Overall Analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो Share की Result है वो अच्छे देखने को नहीं मिले है Price Level की बात करें तो इस मंतक का Share का Maximum Target आपको जो है 17 रुपे के अबव वैसे तो देखने को मिलेगा 17 रुपे 220 पैसे ऐसे ही आसपास तो Share की Result तो अच्छे देखने को नहीं मिले है तो आप इस Share को जो है इस मंतक की Perspective से Hold करके अभी तो Sale करना चाहे तो कर सकते हैं वैसे Long Term के Perspective से तो Hold यहाँ पर मत करिए